नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। किसान आंदोलन, राकेश टिकैत ने कहा सरकार की खामोशी इशारा कर रही है कि आंदोलन के खिलाफ कुछ तो होने वाला है। जी हां दोस्तों, तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन अभी भी जारी है। इसी बीच भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने आशंका जताई है कि किसान आंदोलन के खिलाफ केंद्र सरकार कुछ तो खिचड़ी पका रही है। उन्होंने कहा कि सरकार की खामोशी इशारा कर रही है कि आंदोलन के खिलाफ कुछ तो होने वाला है। पंद्रह बीस दिनों से सरकार खामोश है, वह किसी न किसी तैयारी में लगी है। किसान नेता राकेश टिकैत ने आगे बताया कि हम तब तक दिल्ली से वापस नहीं जाएंगे जब तक कानून को लेकर उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती। अब केंद्र सरकार को फैसला करना है कि आंदोलन कब खत्म होगा। सरकार सभी मांगे मान ले तो हम भी अपने गांव चले जाएंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर किसान खेत भी देखेंगे और आंदोलन भी। आंदोलन खत्म करने को लेकर पूछे गए सवाल पर टिकैत ने कहा कि किसान संगठनों और केंद्र सरकार के बीच अब तक बारह दौर की बैठकें हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भी कहा है कि बातचीत के जरिए किसानों की समस्या का समाधान होगा, लेकिन बैठक को लेकर अभी तक केंद्र सरकार की ओर से किसी भी प्रकार का कोई प्रस्ताव किसानों को नहीं मिला है। सरकार जब बुलाए हम बातचीत को तैयार हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमरिंदर सिंह ने शुरू की 2022 की तैयारी। पंजाब के मुख्यमंत्री ने चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर को एक रुपए सैलरी में प्रिंसिपल एडवाइजर बनाया, कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी दिया। जी हां दोस्तों, पंजाब के chief minister captain Amarinder Singh ने सोमवार को चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर को अपना प्रिंसिपल एडवाइजर बनाया है। वह 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की रणनीति तैयार करने में मदद करेंगे। प्रदेश कांग्रेस ने इन्हें कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा भी दिया है। हालांकि प्रशांत किशोर की सैलरी एक रुपया होगी। दोस्तों, अमरिंदर सिंह ने कहा कि हम पंजाब के लोगों की भलाई के लिए एक साथ काम करने के लिए तैयार हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने पार्टी की प्रमुख सोनिया गांधी के साथ इस मुद्दे पर बात की थी, उन पर ही फैसला छोड़ दिया था। प्रशांत किशोर ने 2017 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीन ने भारतीय वैक्सीन को बनाया निशाना, टीके का फार्मूला चुराने की की कोशिश। जी हां दोस्तों, कोरोना वैक्सीन बनाने वाली भारतीय कंपनियां चीनी हैकर्स के निशाने पर है। भारत में कोरोना टीकाकरण के बीच भारतीय वैक्सीन निर्माताओं के आईटी सिस्टम को हैकर्स ने टारगेट किया। भारतीय वैक्सीन निर्माणकर्ताओं के आईटी सिस्टम को हैक करने की कोशिश की गई। हैकिंग की ये कोशिश चीन समर्थित हैकर्स के एक ग्रुप ने की थी। राइटर्स ने साइबर इंटेलिजेंस फर्म साइफिर्मा के हवाले से बताया कि जिन दो वैक्सीन निर्माताओं के आईटी सिस्टम को हैक करने की कोशिश की गई, उनके वैक्सीन के डोज का उपयोग देश की टीकाकरण अभियान में किया जा रहा है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसका मकसद भारत की इस महामारी वैक्सीन सप्लाई चेन को बाधित करना था। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन समर्थित हैकर्स के एक ग्रुप ने हाल ही के हफ्तों में इस महामारी वैक्सीन बनाने वाली दो भारतीय कंपनियों के आईटी सिस्टम को निशाना बनाया।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बंगाल चुनाव, ममता बनर्जी से मिलकर ओवैसी पर बरसे तेजस्वी यादव, कहा bjp को पहुंचा रहे हैं मदद। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव की सरगर्मियों के बीच आरजेडी नेता तेजस्वी यादव कोलकाता पहुंचे। यहां उन्होंने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी चीफ ममता बनर्जी से मुलाकात की। इस बीच तेजस्वी यादव ने bjp पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि bjp के पास कोई मुद्दा नहीं है, वह विकास के मुद्दे पर बात नहीं करती है। आरजेडी नेता ने कहा कि कम्युनल ताकतों के खिलाफ मिलकर लड़ने की जरूरत है। तेजस्वी यादव ने कहा कि bjp सिर्फ हिंदू मुस्लिम की बात करती है, लेकिन हमें शांति चाहिए। असदुद्दीन ओवैसी के मसले पर उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में हर पार्टी का अधिकार है, लेकिन वो जो करना चाहते हैं वह bjp की मदद करना है। वहीं लेफ्ट कांग्रेस गठबंधन पर तेजस्वी ने कह दिया कि केरल में लेफ्ट और कांग्रेस एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, अब यह राज्य के लोगों पर निर्भर है। वहीं दोस्तों सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि हम लड़ रहे हैं तो तेजस्वी भाई लड़ रहे हैं, अगर तेजस्वी लड़ रहे हैं तो हम लड़ रहे हैं। यह संदेश bjp को जाना चाहिए। आप जान लीजिए, bihar में आपकी सरकार नहीं टिकेगी, बंगाल में भी आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एलपीजी गैस सिलेंडर प्राइस आज से पच्चीस रुपए महंगा हुआ एलपीजी सिलेंडर। जी हां दोस्तों, नए महीने की शुरुआत बड़े झटके के साथ हुई है। घरेलू रसोई गैस के दाम पच्चीस रुपए प्रति सिलेंडर तक बढ़ गए हैं। पिछले महीने यानी कि फरवरी में एलपीजी सिलेंडर के दाम तीन बार बढ़ाए गए थे। अकेले फरवरी में ही सिलेंडर सौ रुपए महंगा हो चुका है। दोस्तों आज की बढ़ोतरी मिला दी जाए तो यह छब्बीस दिनों में एक सौ पच्चीस रुपए महंगा हो चुका है। हर महीने की शुरुआत में और फिर पंद्रहवें दिन एलपीजी सिलेंडरों के दामों की समीक्षा होती है, फिर कीमतों पर फैसला लिया जाता है। आईओसी ने फरवरी में चौदह पॉइंट दो किलो वाले रसोई गैस सिलेंडर के दाम तीन बार बढ़ाए थे। पहले चार फरवरी को, दूसरी बार चौदह फरवरी को और तीसरी बार पच्चीस फरवरी को पच्चीस रुपए दाम बढ़ाए गए थे। आज मार्च की पहली तारीख को ही एलपीजी सिलेंडर पच्चीस रुपए महंगा कर दिया गया है। इसके बाद में दोस्तों दिल्ली शहर में घरेलू रसोई गैस सिलेंडर की कीमत आठ सौ उन्नीस रुपए हो गई है। वहीं दोस्तों यही कीमत कोलकाता में आठ सौ पैंतालीस रुपए और चेन्नई में आठ सौ पैंतीस रुपए प्रति सिलेंडर है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आज से मुंबई में ऑटो टैक्सी का सफर हो गया महंगा। टैक्सी का न्यूनतम किराया बाईस से बढ़कर पच्चीस रुपए हुआ। जी हां दोस्तों, पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमान पर है। एलपीजी सिलेंडर आज फिर पच्चीस रुपए महंगा हो गया और अब सीएनजी से चलने वाले ऑटो और टैक्सी का किराया भी बढ़ गया है। दरअसल दोस्तों मुंबई में सीएनजी से चलने वाले ऑटो और टैक्सियों के किराए में कम से कम तीन रुपए की बढ़ोतरी कर दी गई है। ऑटो और टैक्सी के बढ़े हुए किराए आज से लागू भी कर दिए गए हैं। दरअसल दोस्तों मुंबई मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र में करीब साठ हजार टैक्सी और चार पॉइंट छह लाख ऑटो रिक्शा चलते हैं। इनमें कुछ पेट्रोल से चलते हैं। आरटीओ के मुताबिक टैक्सी में अब एक पॉइंट पांच किलोमीटर की दूरी के लिए न्यूनतम किराया बाईस रुपए से बढ़ाकर पच्चीस रुपए कर दिया गया है, जबकि ऑटो रिक्शा के लिए न्यूनतम किराया अट्ठारह से बढ़ाकर इक्कीस रुपए कर दिया गया है। दोस्तों इस एक पॉइंट पांच किलोमीटर की न्यूनतम दूरी के बाद यात्रियों को टैक्सी के लिए प्रति किलोमीटर सोलह पॉइंट तिरानवे रुपए देने होंगे, जबकि ऑटो रिक्शा के लिए प्रति किलोमीटर चौदह पॉइंट बीस रुपए चुकाने होंगे। दोस्तों, पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ने के बाद अथॉरिटी ने यह फैसला लिया है। इसके बाद दोस्तों, अगली बड़ी खबर, Maharashtra budget session, petrol diesel की बढ़ती कीमतों के विरोध में साइकिल रैली, देवेंद्र फडणवीस ने दिया जवाब। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में सोमवार को विधानसभा के बजट सत्र की शुरुआत हो गई। सत्र के पहले दिन कांग्रेस पार्टी के नेता पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों के विरोध में साइकिल से विधानसभा पहुंचे। कांग्रेस का कहना है कि मोदी सरकार को आम जनता की कोई फिक्र नहीं है। वहीं bjp ने कांग्रेस के साइकिल मार्च पर सवाल उठाते हुए पलटवार किया। वहीं bjp ने कांग्रेस के आरोप पर पलटवार करते हुए कहा कि महाराष्ट्र में इसमें सत्ताईस रुपए का टैक्स लगता है, जो कई पार्टियों की तुलना में सबसे ज्यादा है। ये अलग बात है कि विरोध दर्ज कराने के लिए कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने सियासी साइकिल सफर की शुरुआत मंत्रालय के पीछे बनी महात्मा गांधी की मूर्ति से शुरू की है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, पिछले कई महीनों से पेट्रोल डीजल की कीमतें लगातार बढ़ती ही जा रही हैं और इसी के विरोध में विपक्षी पार्टियां bjp पर हावी होती नजर आ रही हैं। इसके बाद दोस्तों, अगली बड़ी खबर, म्यांमार में 18 प्रदर्शनकारियों की मौत से यूएन नाराज, इंडिया ने कहा संयम बरते, शांति से सुलझाएं मुद्दे। जी हां दोस्तों, म्यांमार में तख्ता पलट के खिलाफ हो रहे प्रदर्शन को कुचलने के लिए सेना ने हिंसक रूप इख्तियार कर लिया है। रविवार को सेना द्वारा की गई फायरिंग में मरने वालों की संख्या बढ़कर 18 हो गई है और कई लोग घायल हो गए हैं। म्यांमार की सेना के इस क्रूर कदम की हर तरफ आलोचना हो रही है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने प्रदर्शनकारियों पर फायरिंग की घटना को पूरी तरह गलत बताते हुए सेना के बल प्रयोग न करने की अपील की है। वहीं दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार कार्यालय की प्रवक्ता रवीना शामदासी ने एक बयान में कहा कि हम म्यांमार में प्रदर्शनकारियों पर की गई गोलाबारी की कड़ी निंदा करते हैं और सेना से अपील करते हैं कि शांतिपूर्ण प्रदर्शनों पर बल प्रयोग करना बंद करें। इससे पहले रविवार को सेना ने कई जगहों पर प्रदर्शनकारियों के खिलाफ हिंसक कार्यवाही की। यंगून के साथ ही डावी, मांडले, इकेक, बागो और पोकोको में भीड़ को निशाना बनाया गया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, साइबर अटैक की फिराक में चाइना, मुंबई के बाद पूरे देश में ब्लैकआउट की है साजिश। जी हां दोस्तों, चीन की एक और बड़ी साजिश सामने आई है। अक्टूबर 2020 में मुंबई में हुए ब्लैकआउट के पीछे चीन की साजिश थी। चीन ने इस हरकत के जरिए भारत पर दबाव बनाने की एक और नाकाम कोशिश की थी। अमेरिका की एजेंसी के हवाले से न्यूयॉर्क टाइम्स में छपी खबर के मुताबिक चीन मुंबई के बाद अब पूरे देश के पावर ग्रिड पर साइबर अटैक कर सकता है। एलएसी पर जारी तनाव के बीच चीन की बड़ी साजिश का खुलासा काफी अहम है। चीन भारत की पावर सप्लाई को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर के मुताबिक चीन अभी भी भारत में पावर ग्रिड पर साइबर अटैक करने की फिराक में है। मुंबई ब्लैकआउट के जरिए चीन का मकसद भारत को चेतावनी देना था। चीन ने आईटी, बैंकिंग सेक्टर्स पर भी साइबर अटैक किया था। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी की ताजा स्थिति। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया की बात की जाए तो पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा ग्यारह करोड़ चालीस लाख सड़सठ हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों मरने वालों की संख्या पच्चीस लाख तीस हजार के पार है। वहीं दोस्तों इस महामारी से सबसे ज्यादा प्रभावित देशों की बात की जाए तो उनमें अमेरिका नंबर वन पर आता है। अमेरिका में अब तक दो करोड़ छियासी लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं, जिनमें से पांच लाख से ज्यादा लोगों की जान चली गई है। वहीं दोस्तों इसके बाद में India, Brazil, Russia, United Kingdom, France, Spain, Italy, Turkey आदि देशों का नाम आता है। अब दोस्तों इसके बाद में बात कर लेते हैं क्या है भारत के हालात, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। तो दोस्तों भारत में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा एक करोड़ ग्यारह लाख बारह हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या एक लाख सत्तावन हजार के पार है। दोस्तों इस महामारी का सबसे ज्यादा असर महाराष्ट्र पर हुआ है। महाराष्ट्र में इस वक्त तक 21 लाख से कहीं ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं। वहीं दोस्तों उसके बाद में केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल आदि राज्यों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का। एसबीआई ने और घटाई होम लोन की ब्याज दरें, 6.7 फीसदी पर ले सकते हैं 75 लाख तक का कर्ज। जी हां दोस्तों, अपना घर खरीदने वालों के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने बड़ी सौगात दी है। एसबीआई ने होम लोन की ब्याज दरों में कटौती कर दी है, जिसके बाद 75 लाख तक का होम लोन आपको 6.7 की ब्याज दर से मिल जाएगा। दोस्तों 75 लाख से 2 करोड़ तक का लोन 6.75 फीसदी पर एसबीआई दे रहा है। इसके अलावा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट पर प्रोसेसिंग फीस को भी 31 मार्च तक माफ कर दिया गया है। दरअसल दोस्तों एसबीआई के स्पेशल ऑफर में ब्याज दर 6.8 तक गिर गई है। इसी ब्याज दर पर 75 लाख तक का लोन बड़ी आसानी से मिल रहा है। 75 लाख से 2 करोड़ तक का लोन 6.75 फीसदी ब्याज पर मिलेगा। यानी कि दोस्तों अगर आपका सपना भी है घर बनाने का तो एसबीआई आपके सपने को साकार फिलहाल कर सकता है कम ब्याज पर। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, योगी आदित्यनाथ के दावे पर अखिलेश यादव बोले bjp के 45 विधायक भी नहीं जीतेंगे, 2022 में 350 सीटें जीतेगी सपा। जी हां दोस्तों, एबीपी गंगा के खास कार्यक्रम महाअधिवेशन में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दावा किया कि bjp 2022 के विधानसभा चुनाव में 350 से ज्यादा सीटें जीतेगी। अब समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने सीएम योगी पर पलटवार किया है। अखिलेश ने कहा है कि सबसे पहले सपा ने कहा था कि सभी वर्गों के साथ से समाजवादी पार्टी 2022 के चुनाव में 350 सीटें जीतेगी। अखिलेश यादव ने दावा किया कि bjp के 45 विधायक भी नहीं जीतेंगे। कुछ दिनों में टिकट कटने वालों की लिस्ट तैयार की जाएगी। इसके बाद bjp में भगदड़ मचने वाली है। उन्होंने दावा किया कि उत्तर प्रदेश की जनता समाजवादी पार्टी पर भरोसा करने वाली है। 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अखिलेश यादव ने कहा कि हम किसी बड़े दल से गठबंधन नहीं करेंगे। इस चुनाव में छोटे छोटे दलों के साथ जनता के बीच में जाएँगे। समाजवादी पार्टी अपने दम पर विधानसभा का चुनाव लड़ेगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार। जानिए अगले 24 घंटे और पिछले 24 घंटे के मौसम पूर्वानुमान। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पिछले 24 घंटों की। तो दोस्तों बीते 24 घंटों के दौरान सिक्किम में छुटपुट जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ हल्की वर्षा भी दर्ज की गई है। वहीं दोस्तों उत्तर पश्चिम और मध्य भारत के अधिकांश भागों में दिन और रात के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी झारखंड, गंगीय बंगाल, ओडिशा और दक्षिण मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य से काफी ऊपर बना रहा। वहीं दोस्तों आगामी 24 घंटे की बात की जाए तो आने वाले 24 घंटों के दौरान उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। शेष भारत में मौसम शुष्क रहेगा। अगले 24 से 48 घंटों में उत्तर और मध्य भारत में दिन और रात के तापमान में और गिरावट आने की संभावना है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Gold silver price today. सोने के दाम में आई तेजी, चांदी भी हुई महँगी। जी हां दोस्तों, भारतीय बाजारों में आज गोल्ड के भाव में तेजी दर्ज की गई है। दिल्ली सराफा बाजार में आज सोने का भाव दो सौ इकतालीस रुपए प्रति 10 ग्राम की तेजी के बाद छियालीस हजार रुपए से नीचे बना हुआ है। वहीं दोस्तों चांदी के दाम की बात की जाए तो चांदी में भी अब उछाल आया है। फिलहाल दोस्तों चांदी की बात की जाए तो चांदी अड़सठ हजार छियानवे रुपए प्रति किलोग्राम पर बंद हुई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर सोना बढ़त के बाद सत्रह सौ तिरपन डॉलर प्रति औंस पर रहा, जबकि चांदी छब्बीस पॉइंट नब्बे डॉलर प्रति औंस पर रही। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जावेद अख्तर मानहानि मामले में कंगना राणावत के खिलाफ जमानती वारंट जारी। दोस्तों गीतकार जावेद अख्तर के द्वारा दायर मानहानि के एक मामले में अभिनेत्री कंगना राणावत के पेश नहीं होने पर मुंबई की एक अदालत ने सोमवार को उनके खिलाफ जमानती वारंट जारी किया। अंधेरी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अदालत ने 1 फरवरी को राणावत को समन जारी कर 1 मार्च को अदालत के समक्ष पेश होने का निर्देश दिया था। कंगना राणावत के सोमवार को अदालत में पेश नहीं होने पर मजिस्ट्रेट आर आर खान ने अभिनेत्री के खिलाफ जमानती वारंट जारी करते हुए मामले को सुनवाई के लिए 26 मार्च के लिए सूचीबद्ध कर दिया है। इससे पहले निचली अदालत ने बताया था कि मामले की आगे की सुनवाई के लिए 22 मार्च की तारीख तय की गई है। कंगना राणावत के वकील रिजवान सिद्दीकी ने अदालत में दलील दी थी कि अभिनेत्री के खिलाफ समन कानून की उचित प्रक्रिया का पालन किए बिना जारी किया गया, इसलिए यह विधि विरुद्ध है। सिद्दीकी ने कहा कि मजिस्ट्रेट द्वारा जिस प्रक्रिया का पालन किया गया उसे बंबई उच्च न्यायालय में चुनौती दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वैक्सीन की पहली डोज ली, दिल्ली एम्स में लगवाया टीका। जी हां दोस्तों, इस महामारी के खिलाफ वैक्सीनेशन अभियान का दूसरा चरण शुरू हो गया है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी वैक्सीन की पहली डोज ली। पीएम मोदी सुबह सुबह दिल्ली एम्स पहुंचे और वैक्सीन की पहली खुराक ली।
साथ ही उन्होंने देशवासियों से वैक्सीन लगवाने की अपील भी की। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि मैंने एम्स में इस महामारी वैक्सीन की पहली खुराक ली है। यह तारीफ के काबिल है कि कैसे हमारे डॉक्टरों और वैज्ञानिकों ने कोरोना के खिलाफ वैश्विक लड़ाई को मजबूती देने के लिए तेजी से काम किया। उन्होंने कहा कि मैं सभी से अपील करता हूं कि जो भी वैक्सीन लगवाने योग्य है वह भारत को कोरोना मुक्त बनाने में साथ आए। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस महामारी वैक्सीन अभियान का दूसरा चरण 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों और अन्य बीमारियों से पीड़ित 45 साल या उससे अधिक आयु के लोगों के लिए कल से शुरू हो गया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रियंका गांधी का वार, असम चाय नहीं इसकी पहचान पर हो रहा है हमला, bjp सरकार पर आरोप। जी हां दोस्तों, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा दो दिवसीय असम के दौरे पर है। प्रियंका गांधी ने अपने दौरे की शुरुआत गुवाहाटी के मशहूर कामाख्या देवी मंदिर से की। इसके बाद प्रियंका गांधी अपने अन्य कार्यक्रमों में शामिल हुई। अपने दौरे के बीच प्रियंका गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि प्रधानमंत्री कहते हैं कि असम की चाय पर हमला हो रहा है। प्रधानमंत्री जी असम चाय पर नहीं बल्कि असम की पहचान पर हमला हो रहा है। प्रियंका ने कहा कि यह हमला खुद प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और bjp की सरकार कर रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टूल किट मामले का हवाला देते हुए अपनी रैली में कहा था कि कुछ लोग असम की चाय को बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं। बाहरी ताकतें असम की चाय और उसकी पहचान को बर्बाद करना चाहती है, जिसमें कई लोग इस साजिश का साथ दे रहे हैं। प्रियंका गांधी ने सोमवार को अपने असम दौरे की शुरुआत की। यहां प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्राइबल लोगों से मुलाकात की और उनके साथ ट्राइबल डांस भी किया। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। जीरो का आविष्कार किस भारतीय विद्वान ने किया था? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि जीरो का आविष्कार किस भारतीय विद्वान ने किया था तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में उनका नाम लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।